बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to all my viewers and students. Students, last video में हम लोगों ने पढ़े थे BIOEQUIVALENCE के स्टडी डिज़ाइंस। उनके हम लोगों ने जस्ट नाम पढ़े थे कि fasting होता है, food intervention है और उसके अंदर जो एप्लीकेबल study design होते हैं वो parallel parallel होता है एंड crossover. crossover की हमने दो टाइप्स पढ़ी थी, रेप्लिकेटेड एंड non-replicated. अब इनकी लास्ट वीडियो में जैसा मैंने नाम डिस्कस किए थे, आज अब हम, हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए और आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हों और नॉलेज भी इम्प्रूव हो। अच्छा, यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट study design है, इसलिए मैंने इनको अलग से जो है वीडियो में मैंने डिस्कस किया है। Fasting and food intervention. Fasting study design क्या है एंड food intervention क्या है। fasting उन drugs के लिए होते हैं जो कि अफेक्ट नहीं होते फूड से, ठीक है, जिन पर क्योंकि फूड जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपकी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल फिजियोलॉजी को इफ़ेक्ट करता है, आपकी गैस्ट्रिक एम्पटिंग को इफ़ेक्ट करता है, आपके जो है वो मोटिलिटी को इफ़ेक्ट करता है, ठीक है ना। फिर इसी तरह एब्जॉर्प्शन को वो इफ़ेक्ट करता है और डिफरेंट जो है आपकी फिजियोलॉजी को इफ़ेक्ट करता है। तो ऐसे drugs जो इन बातों से अफेक्ट होते हैं उनके लिए हम लोग food intervention स्टडी करते हैं, लेकिन जो नहीं होते उनके लिए हम लोग fasting स्टडी करते हैं। अच्छा, अब fasting study design क्या है? इसमें क्या होता है, सिंगल डोज दिया जाता है, two period, two treatment, two sequence, open label open label randomized cross over design, जो कि कंपेयर कर रहा होता है equal dose of test and reference product in fasted adult healthy subject, यानी कि फास्टेड होना चाहिए, अडल्ट होना चाहिए और हेल्दी सब्जेक्ट होना चाहिए। अब ये two period, two treatment, two sequence, ये चीज़ें क्या हैं? टू period ये होता है कि जैसे दो हिस्से, ठीक है ना। पीरियड्स क्या होते हैं कि आप लोगों ने जैसे आपके क्लास में जो है वो period होते हैं, लेक्चर्स होते हैं, ठीक है ना। आपको कहते हैं एक लेक्चर फिर दूसरा लेक्चर, ठीक है ना, one period and two period. उसमें क्या होता है कि बाज़ औक़ात ब्रेक से वो सेपरेट भी हो रहा होता है, ठीक है, बाज़ औक़ात फ़ौरन भी होता है। लेकिन यहाँ पर क्या जब हम लोग study design जब drugs देते हैं तो टू period इंडिकेट कर रहा होता है कि time period in which a study design is performed, ठीक है। अब टू period study design क्या होगा कि एक study design जो कि परफॉर्म्ड हो रहा है टू डिफरेंट डेज पे, ठीक है ना। टू period स्टडी क्या होगी कि एक study design जो कि परफॉर्म्ड हुआ टू डिफरेंट डेज पे। अब वो टू डिफरेंट डेज का मतलब ये नहीं है कि मंडे ट्यूसडे, वो सेपरेट होता है ड्रग की हाफ लाइफ के बेसिस पे, यानी कि एक period का जो डिफरेंस होता है ना, जिसको हम लोग वॉश आउट period कहते हैं कि बॉडी से ड्रग की एलिमिनेशन हो जाए, वो टेन हाफ लाइफ के इक्वल होता है, ठीक है ना। वॉश आउट period का गैप दे के फिर हम नेक्स्ट जो है वो period स्टार्ट करते हैं, यानी कि वन period में हम लोग एक ड्रग देते हैं, ठीक है ना। फिर हम लोग जो है wash out period which is equal to the ten half life of that drugs, ठीक है ना, ऑफ that drug. उसके बाद फिर हम लोग सेकेंड period में दोबारा से डोज देते हैं या नेक्स्ट ड्रग देते हैं। बाज़ों का सेम ड्रग भी दिया जाता है, बाज़ों का डिफरेंट drugs भी दिया जाता है।
ठीक है। टू period टू ट्रीटमेंट, यानी कि दो ट्रीटमेंट दिए जा रहे हैं, टू sequence यानी कि दो sequence होंगे। एक दफ़ा जो है वो एक period में क्या होगा कि ट्रीटमेंट दिया जाएगा, ठीक है ना, और फिर रेफरेंस दिया जाएगा। एक sequence ये है, पहले ट्रीटमेंट दिया जाएगा, ट्रीटमेंट ड्रग या टेस्ट ड्रग दिया जाएगा, ठीक है ना, फिर दूसरे जो है वो period में रेफरेंस ड्रग दिया जाएगा। इसको भी मैं आपको चार्ट्स के ज़रिए भी एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है। जो दूसरा sequence है वो क्या है कि पहले रेफरेंस ड्रग दिया जाएगा और फिर टेस्ट ड्रग दिया जाएगा, ठीक है ना। sequence समझ आ रहा है ना कि एक sequence ये है कि पहले हम टेस्ट प्रोडक्ट देंगे फिर रेफरेंस देंगे। एक sequence, दूसरा sequence ये है कि फिर पहले हम रेफरेंस प्रोडक्ट देंगे फिर टेस्ट प्रोडक्ट देंगे। तो ये दो sequence हैं। Open label randomized cross over design, अब ये रैंडमाइज्ड crossover design क्या है वो अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। अच्छा, पहले हम लोग fasting को एक दफ़ा कवर कर लें, फिर इस sequence को हम लोग दोबारा से मैं इन sequence पे आती हूँ। अच्छा, ये fasting design किसके लिए है? For the immediate release and the modified release, जिनको थोड़ा मॉडिफाइड किया है, डिलेड के लिए या एक्सटेंडेड रिलीज, इस तरह से इनको मॉडिफाइड किया कि ये थोड़ा देर से रिलीज हो ड्रग। इमीडिएट रिलीज जो फ़ौरन ड्रग रिलीज हो जाए, ठीक है ना। ये उन इन drugs के लिए होता है, मेल और फीमेल दोनों पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसकी असेसमेंट किस तरह से की जाती है? ब्लड सैम्पल्स के ज़रिए। अब जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि सब्जेक्ट यानी कि जो आप लोग जिस पर्सन ने जो ड्रग लेना है उसका फास्ट होना चाहिए ओवरनाइट, और ओवरनाइट का मतलब ये है कि कम अज़ कम दस घंटे के बराबर उसने दस घंटे से कुछ ना खाया हो, ठीक है, और वो खाने के बाद चार घंटों तक कुछ ना खाए, यानी कि ये दवाई लेने के बाद जो है वो चार घंटों तक कुछ ना खाए, ठीक है। ये इसकी एक मेजर रिक्वायरमेंट है। अच्छा, जब हम लोगों ने ये स्टडी स्टार्ट करनी है उससे उससे पहले एक जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि कोई मेडिकेशन नहीं लेनी एक हफ्ते तक, यानी कि अगर हम लोगों ने ड्रग लेना है नेक्स्ट वीक, ठीक है ना, तो हम लोगों ने इस वीक में कोई मेडिसिन यूज़ नहीं करनी, ताकि हम जब नेक्स्ट ड्रग नेक्स्ट वीक में कोई भी ड्रग लें तो वो इंटरेक्शन ना हो, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो इस fasting की जो टाइप्स में हम लोग parallel भी यूज़ करते हैं और रेप्लिकेटेड डिज़ाइन भी यूज़ करते हैं। parallel जो डिज़ाइन है वो अभी मैं डिटेल से पढ़ा बताती हूँ। parallel design उन drugs के लिए होता है जिनकी हाफ लाइफ ज़्यादा होती है। parallel जो डिज़ाइन होता है उनमें जो है एक सब्जेक्ट को एक ही ड्रग दिया जाता है, ठीक है ना, दो drugs नहीं दिए जाते, ठीक है ना, क्योंकि एक ड्रग की हाफ लाइफ ज़्यादा होती है। जबकि जो रेप्लिकेटेड है ये उनके लिए बार बार, रेप्लिकेटेड का मतलब है कि बार बार एक ही ड्रग देना, ये उनके लिए उन drugs के लिए है जिनकी हाई इंट्रा सब्जेक्ट वेरिएबिलिटी, यानी एक ही पर्सन के अंदर ये लोग वेरी ये drugs वेरिएबिलिटी कॉज करते हैं, कभी किसी तरह से बिहेवियर शो करते हैं और कभी किसी तरह से, तो इसीलिए फिर उनको रेप्लिकेटेड डिज़ाइन दिया जाता है, ठीक है। अब आ जाता है food intervention. ये यूजुअली study design है, जो इसका यूजुअल study design है वो है single dose two period two treatment randomize cross over study design है।
ये उन drugs के लिए है जो कि अफेक्ट होता है बाय द मील से। अब मील से जो अफेक्ट होते हैं वो कौन से ड्रग हैं, एग्जांपल में आइबुप्रोफेन तो है और नेप्रोक्सिन, ये इस्टेब्लिश्ड है, ठीक है ना, कि ये इफेक्ट होते हैं। मज़ीद आप लोगों ने अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग सर्च करें कि कौन से मज़ीद drugs हैं जो कि अफेक्ट होते हैं मील से, ताकि आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा और आपकी जो प्रैक्टिस है वो प्रैक्टिस स्किल इम्प्रूव हो, ठीक है। जितना आप सर्च करेंगे उतनी आपकी इन्फॉर्मेशन बढ़ती है। अच्छा, उसके बाद आ जाता है ये उन drugs के लिए यूज़ होता है जो कि अफेक्ट होते हैं मील से और इन्वॉल्व करता है यूजिंग मील दैट, और इसमें ख़ास तौर पे वो खाना दिया जाता है जो कि अफेक्ट करता है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल फिजियोलॉजी को। टिपिकल टेस्ट मील जो है ना, यानी कि जो खाना है वो हाई फैट मील होता है, ठीक है ना, क्योंकि कैलोरीज बहुत ज़्यादा एब्जॉर्प्शन को और ड्रग के बिहेवियर को अफेक्ट करती हैं। कम अज़ कम कैलोरीज जो है वो 800 से 1000 तक की कैलोरीज होनी चाहिए, ठीक है ना। जो आप खाना दें, जिस खाने के बाद आप लोगों ने ड्रग देना है उस खाने में कम अज़ कम 800 से 1000 तक कैलोरीज होनी चाहिए। अब खाने में क्या क्या आप होगा इंक्लूड, इस मतलब आपकी डाइट, एक डाइट प्लान होता है ना, इसी तरह एक जो है यहाँ पर भी डाइट प्लान होता है जो कि एक स्पेसिफाइड जो कैलोरीज पे बेस करता है, ठीक है ना। अब ये कैलोरीज हमें किस तरह के फूड से मिल सकती हैं, 2 eggs fried in a butter, 2 strips of bacon, 2 slices of toast with butter, 2 ounce of the brown potatoes and 8 ounce of the milk, ठीक है ना। ये सारा कुछ देती है कितना, कितने कैलोरीज, 150 कैलोरीज हमें प्रोटीन से मिलती हैं, 250 कैलोरीज हमें कार्बोहाइड्रेट से मिलती हैं एंड 500 से 600 कैलोरीज हमें फ़ैट से मिलती हैं। तो ये ओवरऑल टोटल जो है वो 800 से 1000 ही रेंज में ही बनता है। इसमें भी रिक्वायर्ड है कि ओवरनाइट फास्ट हो 10 आवर्स का, ठीक है ना। अब जब आप लोगों ने फॉर एग्जांपल 9 बजे जो है, साढ़े नौ बजे आपने दवाई खानी है तो 9 बजे आपने खाना स्टार्ट कर देना है और साढ़े नौ तक आपने खाना खाते रहना है, ठीक है ना। बेशक आप वो ज़्यादा खाना खाएं या स्लोली, ज़्यादातर बेहतर होता है कि आप स्लोली अच्छी तरह च्यू करके खाना खाएं, ठीक है। अच्छा, अब जब 30 मिनट्स तक अच्छी तरह च्यू करके आपने खाना खा लिया, ठीक है ना, तो उसके बाद इमीडिएटली आप लोगों ने जो है वो मेडिसिन लेनी है, मतलब जो सब्जेक्ट ने जो है वो मेडिसिन लेगा, जो टेस्ट सब्जेक्ट होगा, ठीक है ना, जिस पे जो drugs की टेस्टिंग की जा रही है, ठीक है, तो वो इमीडिएटली खा दवाई लेगा with the 240 M L of the water से, ठीक है ना, 8 फ्लूइड आउंस के बराबर होता है, ठीक है, ये एक ग्लास के इक्वल होता है। ये किन drugs के लिए है, modified release and immediate release dosage forms that are affected by the meal से, ठीक है ना, that are affected by the meal से, ठीक है ना। तो ये था हमारे पास टेस्टिंग और फास्ट टेस्टिंग थी fasting के ऊपर एंड food intervention के ऊपर। अब हम लोग पढ़ते हैं sequence क्या होता है एंड period. period का आप लोग समझ आ गए ना कि दो period क्या है, यानी कि दो मुख्तलिफ दिन, अगर टू period है तो two two different days. Time period in which a study is performed, जैसे टू period स्टडी किसको कहेंगे, a study on the two different days separated by a wash out period. Wash out period is equal to the 10 half lives, ठीक है।
अब देख लेते हैं sequence. Sequence है number of different orders in a treatment group. जैसे अगर टू period टू sequence होगा तो वो किस तरह से डिज़ाइन होगा। अगर हमारे पास दो drugs हैं, एक आ जाता है टेस्ट ड्रग और एक आ जाता है रेफरेंस, इसको हम लोग टेस्ट भी कहते हैं, ठीक है ना, मतलब टेस्ट ही कहा जाता है। एक आ जाता है रेफरेंस। तो टू पीरियड्स यानी कि ये period फॉर एग्जांपल इसको हम लोग कह देते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी, ठीक है ना, और इसको हम लोग कह देते हैं थर्टी जनवरी। फॉर एग्जांपल एक ड्रग की हाफ लाइफ जो है वो इतने डेज़ के बराबर है, ठीक है ना, तो twenty first January and thirty January, ठीक है। Sequence नंबर वन क्या है कि ट्वेंटी फर्स्ट को इसको एक टेस्ट ड्रग दिया जाएगा और थर्टी जनवरी को जो है इसको एक रेफरेंस ड्रग दिया जाएगा। Sequence नंबर टू क्या है, थर्टी ट्वेंटी फर्स्ट ड्रग को जो है ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को जो है वो इसको रेफरेंस ड्रग दिया जाएगा और थर्टी जनवरी को इसको टेस्ट प्रोडक्ट दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये दो sequence हैं, ठीक है ना। तो two period two sequence and two treatment, ये आपको बात समझ आ गई होगी कि दो ट्रीटमेंट्स हैं, एक रेफरेंस है, एक आ जाता है टेस्ट। उसके बाद अब हम पढ़ते हैं कि ये parallel एंड crossover क्या होता है। parallel होता है फॉर the drugs जिनकी half life, elimination half life ज़्यादा होती है। जैसे हम कहते हैं कि डिपोट इंजेक्शन, वो आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ होते हैं और इनकी हाफ लाइफ भी ज़्यादा होती है। इसमें क्या होता है कि एक ग्रुप जो है, फॉर एग्जांपल क्लास का एक ग्रुप सिर्फ रेफरेंस प्रोडक्ट पे डील करेगा, ठीक है ना, और दूसरा ग्रुप को सिर्फ टेस्ट प्रोडक्ट दिया जाएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं होगा कि दोनों को जो है वो यानी कि ग्रुप ए को जो है वो रेफरेंस भी मिले और टेस्ट भी मिले, ठीक है ना, ये नहीं होगा। एक ग्रुप को सिर्फ रेफरेंस मिलेगा, एक ग्रुप को सिर्फ टेस्ट प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है ना। तो उसमें क्या होता है कि हमारे पास ये किस वजह से होता है, उन drugs के लिए जिनकी एलिमिनेशन हाफ लाइफ ज़्यादा है, ठीक है ना, हाफ लाइफ ज़्यादा है, इसीलिए जो है वो एक ग्रुप को सिर्फ एक ड्रग देते हैं। क्यों दोनों drugs नहीं दे सकते? क्योंकि एलिमिनेशन हाफ लाइफ ज़्यादा है, उसके इंटरेक्शन के चांसेस भी इस वजह से ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आप एक ग्रुप को दोनों drugs देने लग जाएंगे तो फिर क्या होगा कि उनके इंटरेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। और आप क्योंकि जो टेस्ट प्रोडक्ट और रेफरेंस प्रोडक्ट का एपीआई सेम होता है, तो फिर इस वजह से कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है कि किसकी जो है वो एफिकेसी जो है वो आपको पता चल रही है। ये मे बी आपने फॉर एग्जांपल पहले रेफरेंस प्रोडक्ट दिया, अब आप लोगों ने टेस्ट प्रोडक्ट दे दिया, ठीक है ना। रेफरेंस प्रोडक्ट की हाफ लाइफ ज़्यादा थी, ठीक है ना, वो हाफ हुआ काफ़ी दिनों बाद, जब वो हाफ हुआ तो अब तक आपने टेस्ट प्रोडक्ट भी दे दिया था, तो आपको लगा कि हाँ टेस्ट प्रोडक्ट का इफेक्ट जो है वो अब ज़्यादा है रेफरेंस प्रोडक्ट से ज़्यादा है, क्योंकि उसके अंदर जो है वो इसके मिलीग्राम्स भी शामिल हैं, ठीक है ना। जब आप लोगों ने ये दिया, ठीक है ना, तो उस वक्त रेफरेंस का जो है वो हाफ होकर फॉर एग्जांपल twenty five M G बन गया था, फिफ्टी बायो अवेलेबल था, हाफ लाइफ इसकी ट्वेंटी फाइव हाफ लाइफ हुई, ठीक है ना, हाफ लाइफ के बाद ये ट्वेंटी फाइव एम जी रह गया, उस तब आप लोगों ने टेस्ट प्रोडक्ट फिफ्टी एम जी दिया। अब ये फिफ्टी एम जी का इफेक्ट इसने प्रोड्यूस किया, ठीक है ना, डे वन पे, ठीक है ना। जब आप लोगों ने ये दिया तब ये भी ड्रग जो था वो ब्लड में मौजूद था, ठीक है ना। तो उस वजह से क्या हुआ कि ये सेवेंटी फाइव एम जी का इफेक्ट शो हुआ, जब सेवेंटी फाइव एम जी का इफेक्ट शो हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा टेस्ट प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा है रेफरेंस प्रोडक्ट से। तो ये एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है। इसलिए ऐसे drugs जिनकी हाफ लाइफ ज़्यादा हो, फॉर एग्जांपल आप लोगों ने पंद्रह दिन बाद दिया और पंद्रह दिन इसकी हाफ लाइफ थी, नहीं अंदाज़ा था, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल किसी पर्सन को अंदाज़ा नहीं है कि इसकी हाफ लाइफ फिफ्टीन डेज़ है, ठीक है ना, उसने फिफ्टीन डेज़ बाद ये दे दिया ड्रग, जो फिफ्टीन डेज़ बाद दिया तो उसकी सेवेंटी फाइव मिलीग्राम हुई हुई थी, तो अब सेवेंटी फाइव मिलीग्राम का इफेक्ट ज़्यादा था, फिफ्टी मिलीग्राम का इफेक्ट कम था, या फिर हो सकता है कि अब जो है ये टॉक्सिक हो गया हो, ठीक है ना। जब ये टॉक्सिक हो गया हो तो फिर आपको लगा हो कि रेफरेंस प्रोडक्ट तो ठीक था, हमारा टेस्ट प्रोडक्ट जो है वो टॉक्सिक है। तो इसलिए फिर जिन drugs की हाफ लाइफ ज़्यादा है उनके एक ग्रुप को एक प्रोडक्ट ही दिया जाता है, जबकि क्रॉस ओवर में ऐसा नहीं होता। क्रॉस ओवर में उन drugs के डिज़ाइन उन drugs के लिए यूज़ होता है जिनकी हाफ लाइफ ज़्यादा नहीं होती, उसमें हर सब्जेक्ट जो है वो रिसीव करता है टेस्ट प्रोडक्ट भी और रेफरेंस प्रोडक्ट भी। Latin square cross over design for the bioequivalence study of the three drugs, तीन drugs को देखना है हम लोगों ने। फॉर एग्जांपल आइबुप्रोफेन है, या फिर आप लोग ये कह सकते हैं कि आइबुप्रोफेन के ही डिफरेंट ब्रांड्स हैं, ठीक है ना। तीन drugs हैं इन द सिक्स वॉलंटियर्स में। अब छः के छः वॉलंटियर्स को तीनों के तीनों drugs देने हैं, ठीक है ना। तो ये किस तरह से फिर डिज़ाइन होगा, इस तरह से कि सब्जेक्ट वन को पहले डे वन पे फॉर एग्जांपल सिक्स जनवरी को, फिर ट्वेंटी वन जनवरी को, फिर थर्टी जनवरी को, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल इसका ये डिज़ाइन इस तरह से किया गया है। अब सब्जेक्ट वन को सिक्स जनवरी को ए प्रोडक्ट जाएगा, ए ड्रग जाएगा, ठीक है ना। सब्जेक्ट बी को बी ड्रग जाएगा, सब्जेक्ट सेकंड सब्जेक्ट को बी ड्रग जाएगा, थर्ड सब्जेक्ट को जो है सी ड्रग जाएगा, फोर्थ को भी ए जाएगा, ठीक है ना, फिफ्थ को सी जाएगा और सिक्स सब्जेक्ट को बी जाएगा। ये सिक्स जनवरी का था, ठीक है ना। अब सबका एक एक दफ़ा एक एक ड्रग प्रोडक्ट हो गया, ठीक है ना। किसी को ए गया, किसी को बी गया, किसी को सी गया। सेकेंड period में क्या हुआ, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी के दिन जब सब ये लोग आए तो अब ए को जो सब फर्स्ट सब्जेक्ट था उसने क्योंकि ए मेडिसिन खा ली हुई थी, अब जो है उसका इफेक्ट देख लिया हुआ था बॉडी पे, उसकी ए सब वन की जो सब्जेक्ट वन था उसकी बॉडी पे ए का इफेक्ट देख लिया, अब उसको बी ड्रग दे दिया, ठीक है ना। टू वाले को सी दे दिया, थ्री वाले को ए दे दिया, ठीक है ना। इसी तरह फिर करते गए। फिर थर्टी जनवरी को जब ये आए तो अब क्या पता चला कि ये सब्जेक्ट वन ने जो है ए ड्रग भी खा लिया है, बी ड्रग भी खा लिया है, अब बस सी रह गया, इसको सी दे दिया, ठीक है ना। बी वाले सेकंड जो इंडिविजुअल था उसने बी भी खा लिया है, सी भी खा लिया है, ठीक है ना। इनके इफ़ेक्ट्स देख लिए गए हैं, अब बस ए रह गया तो ये दे दिया। तो इसको कहते हैं क्रॉस ओवर, यानी कि हर इंडिविजुअल को जो है, हर इंडिविजुअल हर ड्रग ट्राई करेगा, रेफरेंस भी और जो है टेस्ट प्रोडक्ट भी। अच्छा, अब ये क्रॉस ओवर की दो टाइप्स आ जाती हैं, replicated and non replicated. Replicated का मतलब ये है कि एक ही इंडिविजुअल को एक दवाई दो दफ़ा दी जाएगी, ठीक है ना, गैप के बाद। ये उन drugs के लिए है जो कि एक तो जिनका थेराप्यूटिक इंडेक्स नैरो होता है, दूसरा जो बहुत ज़्यादा वेरिएबल ड्रग हैं जो इंटर सब्जेक्ट वेरिएबिलिटी कॉज करते हैं, ठीक है ना, शो करते हैं।
ठीक है। अब फॉर एग्जांपल जैसे four period two sequence two formulation का डिज़ाइन है, ये किस तरह से बनेगा, ये इस तरह से आप लोगों ने खुद भी देखना है, खुद बना के कि अगर हम लोगों के सामने इस तरह का डिज़ाइन आता है तो किस तरह से उसका चार्ट बनेगा, ठीक है ना। फोर period है, one two three four, two sequence है, sequence one and sequence two and four formulation हैं हमारे पास, ठीक है, टू फॉर्मुलेशंस हैं, टेस्ट एंड रेफरेंस, ठीक है ना। एक sequence ये है कि टेस्ट दिया जाएगा, फिर रेफरेंस, फिर टेस्ट, फिर रेफरेंस दिया जाएगा। sequence नंबर टू ये है, पहले रेफरेंस, फिर टेस्ट, फिर रेफरेंस, फिर टेस्ट, ठीक है ना। तो यानी कि हर इंडिविजुअल जो है वो क्या कर रहा है, वो दोनों दो दो दोनों drugs जो है वो दो दो दफ़ा ले रहा है, ठीक है ना। कि पहले टेस्ट लिया, ठीक है ना, फिर कुछ दिनों बाद उसने दोबारा टेस्ट प्रोडक्ट लिया। क्यों? क्योंकि ये वो ड्रग था जो कि एक ही सब्जेक्ट के अंदर वेरिएबिलिटी कॉज कर देता है, ठीक है ना। कभी कोई पैटर्न शो करता है, कभी किसी तरह का पैटर्न शो करता है, इसीलिए दो दफ़ा चेक करवा दिया जाता है, दो दफ़ा दे दिया जाता है, रेप्लिकेट कर दिया जाता है, ताकि एक अंदाज़ा लगाया जा सके कि ये drugs जो है इस तरह के इंडिविजुअल में जिसका medical कंडीशन ये है वो किस तरह का इफेक्ट शो कर रहा है। जबकि नॉन रेप्लिकेटेड में ऐसा नहीं होता, वहाँ पर एक इंडिविजुअल को एक ड्रग, हर ड्रग जो है वो एक एक दफ़ा ही दिया जाता है, यानी कि डिफरेंट drugs दिए जाते हैं। जैसे ये वाला था, डिफरेंट drugs दिए जाते हैं, लेकिन जैसे अब यहाँ पर सब्जेक्ट वन में ए दोबारा रिपीट नहीं हुआ, तीन period थे लेकिन तीनों period में ए दोबारा रिपीट नहीं हुआ, एक दफ़ा दिया बस। जबकि यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ये क्या है कि पहले टेस्ट लिया, फिर दोबारा टेस्ट दिए, टेस्ट प्रोडक्ट दिया, पहले रेफरेंस प्रोडक्ट लिया, फिर period फोर में दोबारा टेस्ट प्रोडक्ट रेफरेंस प्रोडक्ट दिया, ठीक है ना। तो ये था इसके study design. Bioequivalence study के लिए ये study design फॉलो किए जाते हैं, parallel, cross over, fasting and जो है fasting एंड जो food intervention है वो मेजर है, ठीक है ना, जिसके अंदर ये वाले study design फॉलो किए जाते हैं। Parallel and cross over, cross over में रेप्लिकेटेड भी होते हैं, नॉन रेप्लिकेटेड भी होते हैं। तो ये सारा bioequivalence का था। तो अब नेक्स्ट हम लोग वीडियोस के साथ मैं जल्दी आऊँगी, ठीक है ना, नए टॉपिक के साथ। अगर आपको कोई टॉपिक समझ नहीं आता तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये जो नोट्स मैंने बनाए हैं इसकी पीडीएफ आप लोग किस तरह से हासिल कर सकते हैं, इसका मेथड मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन एंड नोटिफिकेशन मिल जाए और आपकी नॉलेज इंप्रूव हो और आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों, ताकि आप फील्ड में बीइंग अ pharmacist, ठीक है ना, आप एक अपना नाम नाम पैदा कर सकें, ठीक है ना, और तरक्की कर सकें, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।